Shanaya अपने कमरे में बैठ फोन चला रही थी कि तभी उसकी नजर मर्सिडीज में घूम रही उसकी कजन पर पड़ी और वो कहने लगी।
यार इनके मजे हैं, काश मुझे भी कभी इतनी महंगी और लग्जरी कार में घूमने का मौका मिलता।
शनाया इतना कह ही रही थी कि तभी उसकी नजर ऑफिस के लिए जा रहे Ahaan पर पड़ती है, जिसे देखकर वो कहने लगती है।
पर मेरी ऐसी किस्मत कहाँ, ना जाने क्या सोचकर मेरे पापा ने मेरी शादी इस नाइन टू फाइव जॉब करने वाले Ahaan से कर दी, और मेरी फूटी किस्मत कि मैंने उस दिन अपने पापा की बातों में आकर शादी के लिए हाँ भी कर दी।
ये सुनकर Ahaan को बहुत बुरा लगा और वो वहीं खड़ा रहकर कुछ सोचता रहा और फिर तुरंत ऑफिस के लिए निकल गया।
मुझे इस शोरूम की सबसे महंगी कार बेंज दिखाओ।
क्या भाई मजाक कर रहे हो? तुम्हें देखकर तो ऐसा लग रहा है जैसे तुम साइकिल भी इंस्टॉलमेंट पर लोगे। पता भी है दिखती कैसी है बेंज।
ये लो मेरा कार्ड और वो कार तुरंत इस पते पर भेज दो।
इतना सुनकर उस सेल्समैन के हाव भाव भी बदलने लगे और वो Ahaan को नजर उठाकर पूरी तरह से एक बार देखता है और जैसे ही उसने कार्ड स्वाइप करने के लिए हाथ आगे बढ़ाया तो उसकी नजर उस कार्ड पर लिखे उस नाम पर पड़ी, जिसे देखकर वो पूरी तरह पसीने में भीग गया और कांपती हुई आवाज में कहने लगा।
हाँ सर, सर, सर आप यहाँ?
तो आखिर पहचान ही गई तुम मुझे। हाँ, मैं ही हूं Ahaan Singh Raizada, Raizada group of industries का मालिक।
और इतना कहकर Ahaan वहां से चला जाता है। आखिर कौन था ये Ahaan Singh Raizada और क्यों वो इतनी सिंपल जिंदगी जी रहा था? क्या होगा जब शनाया को पता चलेगा Ahaan की सच्चाई का? आखिर क्यों करवाई शनाया के पापा ने Ahaan से उसकी शादी और क्या वो जानते थे Ahaan की सच्चाई? जाने इन सभी सवालों के जवाब अभी डाउनलोड करें Pocket FM और सुने इसका best audio show secret Ameerzada.